हेलो फ्रेंटजे, वेलकम तुमाई चैनल आज हम आपको बता रहे हैं मैट्रिस आभियू, प्रेक्टिस स्साइब उल्ब ते लिए ब्यूर्ट जिआ को ब्डेंट करा रहे हैं ०ो आपके टीजे पीजेटी के लिए इचली वीडियो को में बढ़ा हैं हम विजिट कर रहे हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है यह जो रैड रंग का बटन है इसे दबा कर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए बरारमिक वैल का इकन भी है इसको भी दबा दीजिए ताकि नए वीडियो की जो नोटिफिकेशन और वो सबसे पहले आपको मिल सके वीडियो के अंत में अगर आपको हमारे दोवारा बनाएगे, वीडियो पसंद आए तो चैनल को लाइक और अपने फ्रेंड को सेयर करना बिल्कों मन्हूलिए. चलिए करते हैं वीडियो को स्टार्ट. कोशनी सर से पहला आपकी स्क्रीन पर है इसमें हमें बताना है कि इनमें से कौन सा विकल सही है तो इसके लिए हमें करना है पहले A और B की मल्टिप्लाइ करनी जो आंसर आएगा उसके C से मल्टिप्लाइ करनी जैसे हम A और B की मल्टिप्लाइ करेंगे यह A और यह B तो A है यहाँ पर X भाई तो इस पूरी रो को उठाकर इसके उपर रख देंगे देखें इसका जो ओडर है वो रो है एक और कोलम कितने हैं इसमें थ्री है और इसका जो ओडर है थ्री भाई थ्री का है तो multiply का rule होता है कि पहले के column और दूसरे के row सेम होने चाहिए यानि multiply के बाद जो आने वाला हो 1Y3 का आने वाला हो और क्या है का बन बाई थ्री का देख लिए तो पहले इसकी multiply करेंगे तो आएगा AX प्लस के H बाई बाई H प्लस के ZG इसी प्रकार से आप इस वाली रोकी करेंगे हम इसकी यहां से इसे करतेंगे तो आएगा हमारा HX प्लस BY प्लस ZF इसी तरह से आप तीसी वाली रोकी इससे करेंगे तो आएगा GX प्लस FY प्लस CZ ठीक है अब C से और कर देनी है तो C से यहाँ पर multiply करेंगे और C के इस्तान पर यहाँ पर है XYZ ठीक है अब यहाँ पर फिर वही काम करना X के इतने से multiply होगी BJ plus का निसान लग जाएगा फिर इस वाले की इस से करनी X से और इस वाले की हो जाएगी Y से और इसकी हो जाएगी Z से जैसे इसको solve करेंगे तो answer हमारा जो आएगा हो आएगा यह वाला इनि C is correct answer हो जाएगा तेक लेटें नेक्स कुशन नेक्स कुशन यह है A square matrix A is idempotent तो square matrix कोई भी idempotent होता है कब होता है जब A square is equal to A के equal होता है ठीक है अगर A is square A के equal होता है तो से matrix को हम बोलते है idempotent matrix A हमें दे रखा 1,0,0 then A is not तो इसमें सब कौन सा नहीं होगा तो हम A cross A निकालते है तो A cross जो होता है वो होता है A cross A तो A के स्थान पर यहाँ पर है 1,0,0,1 यहाँ 1,0,0,1 अब देखें इसकी अगर हम multiply करें तो आएगा बन की बन से करेंगे और 0 तो यहाँ 1,0,0,1 यहाँ आएगा multiply हो की और यह किसके equal है एक equal है तो A के किसके बरावर होगे है एक equal अगर हम इसका transport करते है एका तो वो तो भी एक equal ही रहता है तो अगर हम इसको A को हम I B बोल देते है तो A square I के equal है तो इसका A B है A square I B है बन का मतलब है यहाँ I से है और A का जो है does not have inverse इन मेंसे कौन से matrix का inverse नहीं है तो आपको बता दें कि उस matrix का inverse नहीं होगा जिसकी determinant 0 होगी तो यहाँ पर देखिए अगर हम इनकी multiply करते है 2 minus 0 तो यह भी non 0 आ रहा है यह नि इसका भी inverse possible है इसको हम करते है 2 minus 2 तो यहाँ पर देखिए यह आ रहा है 0 और बाकी यहाँ पर देखिए 1 minus 4 यह भी non 0 आ रहा लास्ट वाला यह भी क्या रहा non 0 आ रहा तो किवल एक ही ऐसा है जिसके में determinant 0 आ रही है ठीक है यानि modulus 0 आ रहा है तो इसका मतलब यह है कि जो B है इसका जो inverse नहीं निकाल सकते B वाला इसका right option होगी है next question है solve यह इन में से कौन सा इसका हल है तो इसे solve करने के लिए देखिए बैसे तो हम इसको matrix method से solve करते हैं लेकिन अगर option में कोशन आता है तो इसे हमें matrix से solve करने जरूत नहीं है बस यह देख लो कौन से answer इन समीकरणों को satisfy कर रहे है तो यहाँ पर देखिए जो तीसरी value है यह तीन समीकरणों को satisfy कर रहे है कैसे देखिए X के stand पर 1 रखेंगे 3 Y के stand पर 2 रखेंगे 4 Z के stand पर 3 रखेंगे 3, 6 अब इसको solve करेंगे 3, 6, 9 9, 6, 3, 9 X के stand पर 1 रखेंगे Y के stand पर 2 रखेंगे 2, 3, 4 Z के stand पर 3 रखेंगे 3, 3, 9 रखेंगे 9, 3, 12, 4 रखेंगे 8 इसको satisfy कर रहा है दूसरी में रखेंगे देखिए यहाँ पर 2 रखेंगे 2 और यहाँ आएगा 2 और यहाँ पर jayat kep stand पर 3 रखेंगे तो solve करी आएगा बन 4 पर रखेंगे 4 और यहाँ 6-90 रखेंगे 3 और यहाँ उड़ागे 6 तब भी दिखिए sublau comigo जो आरहा है वो चार है गारा तो इसका मतलब यह भी इसका सही answer तो write answer कौनसा होगे देन फाइंड волफूट में आपको तौछ भीता तो एड्जॉइंट के वेन इस प्रमॡ इनको इंट्रेंज कर देती है यह जाल है विए अरिंगां अर्फ के साइन चीज कर देते हैं तो आंसा कॉंसा हो है इसका है इसक छाईट जाएंसर होगीյ नाइस कोशन है यह अलफा इतना दे रखा हमें ठीक है और विच वन अवब दा फॉलाइंग इस नोट ट्रू नहीं है तो आपको बता दें मैं इसका अगर एड्जॉइंट निकालू यह अलफा तो यह मैंना आपको बता रखा है एड्जॉइंट कैसा निकलता है इनके इंट तो इनवर्स क्या हो जाएगा इसका यह जाएगा इनवर्स ठीक है तो यहां पर इनवर्स देखिए इसका जो इनवर्स है वो इसके एक एक क्वल नहीं है चेंज होगे अलग होगे तो इसमें जो रोंग कौन सा यह बताना रोंग कौन सा हुआ इसका यह वाला इसका रोंग मार्टिप्लाइगा और यहां पर बीटा करें तो इस में एको लाइगा और यहाँ पर एल्पा बीटा रख रहें तब एक्कवल थाएगा और यह इसका निकालते हैं तो जो एंड जो ती इसकी इहां ऐल्फा से multiply हो जाती है तो इसमें जो wrong answer है वो D है जैनी which is not true concern true नहीं B इसका D इसका right answer होगे नाइस question देख लेते हैं यह है यह है A, B, R, symmetric matrix, same order then A, B minus B, E, J देखें A, R, B, symmetric matrix का मतलब यह है कि A का जो transpose है वो A के call है और B का जो transpose है वो B के call है तो A इन में से क्या होगा तो इसमें then order okay symmetric matrix then same order then A minus B A is equal to तो A minus B A का हमने देखें transpose किया, transpose करेंगे तो पहले यह property होती है इसको हमने जो है interchange कर दिया, यह property होती है कि A, B का transpose बरावर होता है B का transpose into A का transpose, तो यहाँ पर देखें हमने यह property लगा दी, ठीक है और B का transpose इसके बरावर दे रखा, B के call दे रखा, A का transpose इसके call दे रखा, A के call दे रखा इसके कि जगा, A के जगा, A की जगए इसके लगा दिया, तो देखें, यहाँ पर इसका transpose है वह हटके बस inter change हो गया यानि इसका transpose हो गया, तो कैसा हो गया, यहाँ पर देखें, यह उड़र चेंज हो गया यहाँ पर A-B को हम भी यह लिए सकते हैं यह चेंज करके लिए सकते हैं यानिकि A का ट्रांस्पोज एक-एक कवल आ गया तो इसका मलता ही कंडिशन होती है स्यमेट्रिक की तो इसका जो राइट अन्सर हुआ वो क्या हुआ स्यमेट्रिक ठीक है कोशन है कि दर डाइगोनल और अफ़ेल्मेंट ऑफ इसको स्युनों यस च्वातिक मैक्रिक्स आर और खोनागे किस्क्यू च्यूमेक्ट्री मैक्रिंट खंट है यह ब्लाइब इनुक में साइंड चेंज होता है प्लस एक गर्णों कि sell per ten общ log क्या हूँ क होता र no po पोई सबोसा बीस का राइट अंसर है और जो होता जो होता नğinके नेक्स पूशिन देक लेते हैं यह हमें रहा देन फेंड हो तो देखें अगर इसक ऐसाब डाइगनों को छोड़के बाकी element 0 हो तो जो यह element होते हैं वो इगन वेलू के लाते हैं ठीक है क्या होने चाहिए अब हमें इसके adjoint की पूछी तो पहले इसका adjoint निकाल लेते हैं मैंने आपको सिखा रहा फिर भी मैं आपको बता देता हूं कैसे निकालने पहले तो इनके element लिखे लिए जो हमेंदे रखिए ए जीरो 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 बी-जीरो-जीरो शी सके बास उपर वाली line को रिपीट कर लेते हैं के जीरो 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 मैंने इसके जीरो जीरो और ये पिछ बैने को गएप ़कर देखिन एड जोंट क्या हो इसका है इसकी मेलटिप्लाइ ऐसे करेंगे और इसकी एसे सब्सक्राइबभा बी और यथि इसकी इसकी यहां से करना है तो यह भी जीरो जाएगा इसकी यहां से करेंगे यह भी जीरो होगे अब इसके बाद यहां आते हैं यह भी जीरो होगे इसकी मल्टिप्ला यहां से करेंगे यह भी जीरो होगे यहां करेंगे तो आजागा AC अ कैसा होगय यह यह वाला आ गया एसी हो जायगा यहां पर 10 होजाएंगा और इसकी हाँ पर 20 करेंगे कि मैं Esse आज यहाँ पर बहुत कर दो कि को जाएगा यहां पर ही जिखेया its कि यहां यह होई इगन वेलू सTalk ने सब हमना तो पहले हुए गान साथ हूं पासा आइलेमेंट जी रहुतर के हुटें कि ते पुक्ष्ट साथ हुगा हा ぇसे सविरतियंट सबहें दिहें का जाए झालना नहीं बना गई और एड्जोइंट इनके डाइगों इसको साइन इसको इंटर्चेंज कर लीजिए ठीक है इनके साइन चेंज कर दीजिए माइनस साइन अलफा और साइन यह इसका और आप उन बन लिख देंगे कौन सांसर होगे कोस अलफा कोस अलफा माइनस के साइन अलफा इसका 20 का राइटा अंसर आगया देख लेते हैं नेस्ट कॉश्चन यह देखा था रैंक आफ दिस मैट्रिक्स हमें इस मैट्रिक्स की रैंक निकालने के लिए आपको बता दें देखें हैं रैंक क्या होती है जिसकी जो डिटरिमेंट अगर वो नौन जिरो आती है जितने ओर सर आइब शीट मैट्रिक्स की सब मैट्रिक्स निकालते हैं जिया अगर वो 9 जिरो आइब तो जो उसका और अचा होता वही इसकी也ंग हो जाती है ठीखे तो यहां पर देखिए वन का गर हम सब में ट्रिस निकालेंगे तो यहां पर यह बचेगा है यह इसको ऐसे करें एक काम्र कर सकते हैं यहां पर देखिए R2 मेंसे R1 माइनिस कर दें और R3 मेंसे भी R1 माइनिस कर दें तोर आर फोर में से भी क्या कश ड है आर वन माइनस कर दो ठीक है अगर हम ऐसा कर दें तो क्या हो जाएगा यहां पर देखें सबस्क्राइब रभी कि समय को इस विक है उर्ट जो में से जीडियों कैसे इस मेंस और vorbere सब्सक्राइब मन talk 6 आब देखें इसमें से यहाली माइनेस करेंगे C1 में से सीतू तो यहां पर केवर्गा ही element बच है तो सब मैट्रिक्स जो बच रही हो केवल एक ओडर की बच रही वन यह वाली तो इसका जो रैंक हो गए वह कितनी होगी वन हो इसकी रैंक इतनी होगी इसकी वन तो कि यही यहां पर बच रही है नेस्ट कोशन है थ्री क्रॉस थ्री यहां पर इसका ओडर होता है तो यहां पर तू की पावर जो इसका ओर होता है तू की पावर यहां वाली है उसमें से एक कम होता है और इंटू एड्जोंट यह होता है तो यहां पर जो है टू की पावर थिरी माञिस बन और हो ता तो यह सफिव गए यह सही रहा था यह भी सॉहैंने छोग एक राइट ऑन्सर उग इनकरैट सिप्टी मांच हो गया सी वला नाश कुस्छन है, inverse of the matrix will not exist if k is equal to यानि कि इसका inverse कब exist नहीं होगा, तो हम जानते inverse तब नहीं होता, जब इसका modulus 0 हो, तो modulus क्या होगी, इसकी अकर 0 हो तो ऑफ इनवर्स exist नहीं करेगा, अब modulus कैसे निकालेंगे cross multiply, to 5, जा 10, और 3k तो यहां सा के की वेलो निकाल लेंगे आ जाएगी दस अपों तो दस वेटे तीन के लिए जो है इन्वर्स एग्जिस्ट नहीं करेगा यानिकि राइट आंसर होगा इसका डी नेक्स कोशन देख लेते हैं रैंक आफ दिस मैट्रिक्स तो इस मैट्रिक्स की रैंक हमें बताने अगर जीरो होने के बाद जो इसका सब मैट्रिक्स है नि छोटी-छोटी जो सब मैट्रिक्स इसकी बचती है वह उसका जो जो जितने ओडर का होगा वह इसकी रैंक के लाई है यह जो तो यहां पर देखे हैं अगर हम आट थ्री में से और बन माइनस कर दें क्या कर दें R1 minus तो क्या आएगा यहां पी यह 0 3 minus 2 यह भी 0 हो गया minus का 3 हो जाएगा plus का 3 हो रही हो जायगा minus का ठीके और यहां पे फिर R3 में ऐसे R2 minus कर दे तो यहां पर देखिए यह आ जाए इसकी 2 1 माइनस 1 और यहां क्या जाएगा 0 3 माइनस 2 यह होगी है 0 0 0 होगी ठीक अब देखे इसके बाद हम इसको और कोई 0 करना चाहें तो वो कोई element 0 नहीं होगा यहनी सबसे चोटी जो इसकी सब मैट्रिक्स होगी जिसका डिटरिमेंट 9 0 हो कौन सी है 2 by 2 देखे हैं हम जेसे यहां से लें यहां से लें यह यह वाली बच रही है यह जाएगा माइनस के 2 प्लस के 3 और यह क्या है 9 0 ठीक है तो यह 2 by 2 की यहां पर बच गई तो इसका जो rank होगी वो कितनी होगी 2 होगी तो कि इससे छोटा और नहीं किया सकता है तो rank होगा इसकी 2 by 2 यह जानिकि यह 2 by 2 का बच रहा है तो rank होगी 2 नेश कोशन देख लेते हैं A देरखा B देरखा AB VA exist इन में से बताना कौन सा statement इसका सही है तो यह बता दें आपको यह भी अगर हम A की B से multiply करेंगे तो देखे क्या हैगा पहले जाए इसका order लिख लेते हैं इसका order है row कितनी है इसके अंदर 2 column कितनी है 3 ठीक है इसकी row कितनी है 3 column कितनी है इसके 2 तो पहले की column दूसरे की row यानि A भी तो फिल्कुस exist कर सकते है अगर मैं अब इसको पहले लिख दू 3 multiply 2 और 2 multiply 3 तो पहले की column दूसरे की row यानि की A B B exist है B A B exist है लेकिन बात कर रहा है कि यह value R equal तो A B B A exist तो इसका मतला A B B A क्या दोनों exist है इसमें A B B A exist है तो इसका मतला यह वाला को होने सकता A B does not exist तो इसन दोनों से कोईसा एक होगा A B B A exist R1 पर अब देखना यह है कि value सेम है या डिफरेंट है तो इसके लिए क्या करेंगे हम इसकी A B की multiply करके देखेंगे और B A की multiply करके देखेंगे अगर same आती है ठीक है तो लिखें पहला answer A सही हो जाएगा अशीम नहीं आती है तो दूसा वला answer एक सही हो जाएगा तो चेक कर लेते हैं multiply करके multiply कैसे करेंगे वह मैंने आपको बता आई इसे उठाके यहाँ पर ऐसे रख देंगे तो multiply करेंगे तो कितना है एक दो चार दोनी आठ तीन ती है तीन दोनी च्छे ऐसी नीचे करेंगे दो चोख आठ चार दोनी आठ और पांद दस तीक है अब इसके पांद पांद पर सेम ऐसे दूसरे वाले सब मिल्टिप्लाइगे तो तीन और पांद दस तेखे और पिर तीनी ऐसी नीचे वारिस करेंगे क्या एगा तीन चुप बार है और तीन पांट दूनी दस और प्लस के पांच अब इससे सॉल कर लेते हैं देखते हैं कितनी आती है कितनी आ गए यह आठ जीरो आ गया और इसके बाद यह भी देखिए जीरो हो गया नेस्ट ह दो तिन पांच माइनस के पांच आ गया और यहां पर बचा बदस पांच पंद्रा पंद्र मेंसे बारे गए तीन यह आ यह आज़िए अब इसका उल्टा चेंज रखने देखो बीया निगाल कर देखो यह निदो जीरो आ रहे हैं यहां पर पांच अतीन आ अब इसका फिर ऐसे यहां पर एक माझा चार ढो थी कि तीन हर दो मेंटीपलाइब करके देखते हैं तो मैंटीपलाइब करेंगे आए गार देखे यह निए एक एक है दो इसे उठागे यहां रख देना चारतीय बार है नीचे रखेंगे चार और प्लस चार दोनी चार पंजे बीस अब फिर तीसरे पाएगा दो और यहां पे चार दोनी आठ चारी कम चार ठीक है इसी तरह से दूसरा वाला करेंगे तो यहां पर देखिए पहले हम बता दें कि यह नहीं पर यह आ रहा है कि यहां यहीं सरे मालुम चलना यह 8 जिरौ जिरौ प्लस फम Dazu तो 10 पैले एंपक्रीर और 10-02 पर 20 ख southwest ौई-पर और 50 को शुशन है X 5 it basically AT a B X 5 Metrics ने कि दोने सी five order के लेकि 50 वह 5 फाइब है और भी की ज्यूरें कोछ ढ़को chu नग makan और गृण होता है 9 उनके गृरन होता उसकी जो रआ को ती इन दोनों में ज़ो कमवाली रेंग होती होती इस को उतनी होती है नहीं जो इंटो में आता सले जाता है तो यह चेक कर लोड़ेते हैं वहां में निकल लिया जो आएगा 101 और से हमाँ लग जाएगा तो देखे जब हम बंसे करें तो वन प्लस जीरो बनाया अगा तरिसे करें वनal सी जीरो याएगा जब इसकी हम इससे करेंगे तो आएगा यहाँ पर ए प्लस और यहाँ पर आएगा जीरो वा यहाँ निकुल मिला कितना आया देखी निकुल तो आएगा जीरो और तो आएगा जीर जीयाँ अगा इसकी हम इसका Ohव माध्र, यहाँ इसकी हम इसके करेंखना हिएगा है। लेकी लिए, A inverse से multiply कर दें तिक है पिलस के A inverse 0 से multiply करें जिरो होजाएगा inverse की ऐसे करेंगे तो यहां हो जाएगा A यह A inverse A यह होता है आएक किल होता है और inverse की I से multiply करेंगे तो I यहाँ से remove हो जाता है यह property होती है A into I is equal to हमें इनमर्स होो गया है और है कि इनमर्स अब और किसे सक्ण हो हुआ कि यहां समें इनगा आइए कि कही दिख लेते हुमेह A, B, R, 2 square matrix such that A dot B is equal to A, B dot A is equal to B. तो हमें इसे मताना कौन सा है? A, B both are in item potent, A is only item potent, B is item potent, A, B are not, A and B are not item potent. देखें, A dot B is equal to A, और B dot A is equal to A, ऐसा तभी possible होता है. तो यहां पर देखें, हम आपको बता दें, A dot B is equal to A, और B dot A is equal to B, तभी होता है. जब A, A, B, दोनों कैसे हो? item potent. अगर यह item potent matrix हैं, तो A dot B is equal to A, और B dot A is equal to B होता है. तो इसका right answer है, इसका A. मैं समस्ता हूँ, आपको हमारे द्वारा बनाएंगे, वीडियो पसंद आई होगी. आपको हम एक information order दें, यहां हम कई दिन से आज हम वीडियो अपलोड नहीं कर पाई थे, यहां हम जो वीडियो हैं अब नई तरके से बनाने की प्रियास कर रहा हैं, तो हम यह कोशिस कर रहा हैं कि सारी वीडियो का जो पूरा solution है, पूरा screen पे बिलकुत साफ़ साफ आपको उसी के प्रियास में जो है वीडियो अपलोड नहीं हो पा रही मेरी, उसी में लगा हुआ हूँ है, तो सिगरी में अपने काम को पूरा करने वाला हूँ, और आपके लिए बिलकुत बढ़िया फ्रेस वीडियो बनके तयार होगी, फिर बिलकुत साफ आई हो, पूरा question पू पर आई होगी अगली वीडियो तक के लिए हमारे चैनल बने रहे है, तब तक के लिए जाहीं जाबारत